We've का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। We've जो है वो we have को ही शॉर्ट में लिखा जाता है, यानी कि we have को इकट्ठा मिलाकर जब लिखा जाता है तो हम We've लिख देते हैं। यानी कि जैसे आप ये कहना चाहें कि we have been working all day on this project, मतलब we have को आपने शॉर्ट में लिख दिया We've, यानी कि we have been working all day on this project, यानी कि पूरे दिन से हम इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। या आप ये भी कह सकते हैं we visited that museum before, यानी कि we have visited that museum before, यानी कि उस म्यूजियम में हम पहले भी यात्रा कर चुके हैं या वहाँ जा चुके हैं। यानी कि we have is a contraction of the words we have. It combines the subject we with the auxiliary verb have to indicate an action और possession in the present perfect tense. यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में किसी भी एक्शन को या किसी पोजेशन को दिखाने के लिए हम we have का इस्तेमाल करते हैं और इन दोनों को एक साथ लिखते हैं तो ये We've बन जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।